NASRUDDIN KA MAHEL MAIN PARVESH। अमीर को जब संतुष्टि हो गई व उन्होंने ये परख लिया कि बाजार की लड़ाई शांत हो चुकी है, तो उन्होंने दरबार आम में जाकर दरबारियों से मिलने की बात सोची। अमीर के दरबार में पहुंचते ही सभी दरबारी शांत हो गए। उन्हें इस बात का भय था कि उनके चेहरों से कहीं ये बात स्पष्ट न हो जाए कि वे अमीर के भावों को सही हालत से परिचित हैं। पूरे दरबार में खामोशी छाई हुई थी। इस भयावह खामोशी को अमीर ने भंग करते हुए कहा, आप लोग मुझसे क्या कहना चाहते हैं? आपकी क्या राय है? हम ये प्रश्न तुमसे पहली बार ही नहीं कर रहे हैं। इस बार भी सबके सब मौन थे, सिर्फ पूर्ववत झुके हुए थे। शीघ्र ही अमीर की मुख मुद्रा बदली। क्रोधवश में अमीर के तेवर बदल गए। न जाने कितने ही सिर धड़ से जुदा हो जाते, कितने ही चापलूस जुबानें सदा के लिए मौन हो जाती, लेकिन प्राणों की भीख मिलती रहे इसलिए फौरन चापलूसी जुबानें तैयार रहीं, क्योंकि ठीक तभी एक कर्मचारी ने आकर सूचना दी, अल्हम्दुलिल्लाह, खलकत के मरकज की खुदा खैर करे, महल के फाटक पर एक अजनबी आया हुआ है। वो खुद को बगदाद का आलिम मौलाना हुसैन बतलाता है। उसका कहना है कि वो एक अति आवश्यक कार्य को बुलाया गया है। वह जहांपनाह से फौरन मिलना चाहता है। जल्दबाजी में अमीर ने कहा, मौलाना हुसैन, उन्हें आने दो, बड़े अदब के साथ उन्हें अंदर लेवा लाओ। आलिम आए नहीं, बल्कि दौड़ते हुए एकदम धस गए। वे एकदम अपने जूते भी उतारना भूल बैठे। उन्होंने तख्त के सामने झुककर कोशिश की। वो कहने लगा, मशहूर आलिम इस जगत में चांद सूरज दुनिया के जमाल और जलाल, अमीर आजम, ये गुलाम आपके लिए दुआ करता है। मैं रात दिन चलकर अमीर को एक बड़े खतरे से आगाह करने के लिए आया हूं। अमीर मुझे बताएं कि आज वो किसी औरत से तो नहीं मिले। मेरे अमीर आका, इस तुच्छ गुलाम को उत्तर देने की मेहरबानी करें, मेरी इल्तजा है। क्या कहा औरत? अमीर ने परेशानी भरी आवाज में पूछा। आज नहीं, हमारा इरादा जरूर बन रहा था, लेकिन हमने ऐसा नहीं किया। यह सुनते ही आलिम उठ खड़े हुए। उनका चेहरा पीला पड़ गया। उन्होंने इस उत्तर की प्रतीक्षा बड़ी बेचैनी से की थी। एक चैन की सांस लेते हुए खुशी से उनके गाल चमक उठे। वो कहने लगे, अल्लाह ने विद्वता और गंभीरता का सितारा डूबने से बचा लिया है। मैं अमीर आजम को यह बता देना चाहता हूं कि कल रात सितारों व ग्रहों की स्थिति ऐसी थी जो कि उनके लिए अनिष्ट कारक थी। इस नाचीज गुलाम ने, जो कि अमीर के कदमों की धूल चूमने के काबिल भी नहीं, ग्रहों की गणना करके ये भली भांति पता चला है कि जब तक सितारे शुभ ग्रहों में प्रविष्ट न हो जाएं, अमीर को किसी भी स्त्री के संपर्क में न आना चाहिए। यदि वे ज्योतिष शास्त्र की चेतावनी का अपमान करते हैं तो उनकी बर्बादी सुनिश्चित है। ये तो अल्लाह का शुक्र जानो कि मैं ठीक समय पर आपको सचेत करने आ पहुंचा। अमीर ने बीच में ही उसे टोक कर कहा, ठहरो मौलाना हुसैन, तुम्हारी ये बातें मेरे गले नहीं उतर रही। ये सब बातें मेरी तो समझ से बाहर लगती हैं। लेकिन आलम चेहरे पर आत्मविश्वास की झलक लिए हुए कहते चले गए, मुझे इस बात की बड़ी खुशी है कि मैं ठीक समय पर अमीर को सचेत करने आ गया। मैं आज के दिन अमीर को औरत छूने से रोक सका। इस प्रकार मैंने सारी प्रजा को गमगीन होने से बचा लिया। मुल्ला नसरुद्दीन इतने जोश में प्रसन्नतापूर्वक बोले जा रहा था कि अमीर को उसका विश्वास करना ही पड़ा। जब मुझे तुच्छ गुलाम को परवरदिगार का हुक्म हुआ कि मैं अमीर को अशुभ ग्रह नक्षत्रों के अनिष्टकारी प्रभाव के विषय में सचेत करूं, तो मुझे ऐसा लगा मानो मैं खुशी के सागर में गोते लगा रहा हूं। मैंने तुरंत उनके आदेश का पालन किया और आपकी सेवा में बुखारा के लिए चल पड़ा। मैंने चलने से पूर्व कई दिन अमीर की जन्मपत्री तैयार करने में लगाए। मैंने उन सितारों व ग्रहों की चाल परख कर उसी समय से अमीर की सेवा करनी प्रारंभ कर दी, जो कि उनके भाग्य को प्रभावित करते हैं। कल जैसे ही मैंने खगोलीय ग्रह नक्षत्रों की जांच की तो पता चला कि वे अमीर के लिए अशुभ व अनिष्टकारी राशि में। सितारा अशुला जो डंक की अलामत है, सितारा अल-कल्ब जो दिल का सूचक है के मुकाबले गर्दिश में है। आगे मैंने तीन सितारे अलगफ जो कि औरत के नकाब की अलामत है, दो सितारे अल इकलील जो कि आज की अलामत है तथा दो सितारे अश शर्तान जो सींग की अलामत है देखे। मैंने जंगल को देखा जो मंगल ग्रह का दिन है तथा ये दिन गुरुवार विरुद्ध बड़े लोगों व आजीम शख्सियतों की मौत का सूचक है, अमीरों के लिए बहुत बदशुगनी का सूचक है। ये सब बुर्ज और रास देखकर मैं समझ गया कि ताजपोश अमीर को मौत के डंक का खतरा रहेगा यदि वो किसी औरत के नकाब को छुएगा। अतः मैं आपको सचेत करने के वास्ते फुर्ती से वहां से भागा। मैंने रात दिन दो ऊंट दौड़ाकर मार डाले। बाद में मैं बुखारा शरीफ पैदल ही आ पहुंचा। इस बात को प्रभावित और करने के लिए उसने अमीर से कहा, अल्लाह अकबर, क्या ये ठीक है कि माँ बदौलत पर इतना बड़ा खतरा आया हुआ है मौलाना हुसैन? क्या तुम ये बात दावे के साथ कह सकते हो? नजूमी ने कहा, गलती और मैं तौबा तौबा, बगदाद से बुखारा तक आप एक भी शख्स ऐसा नहीं गिना सकते जो कि इलाज करने व सितारों के विषय में मुझसे अधिक जानता हो, ये मेरी बराबरी कर सके। ए अमीर आजम, आप अपने आलिमों से मालूम कर लें कि जन्मपत्री में मैंने सितारों को ठीक ठीक बताया है या नहीं, उनके प्रभाव की खोज ठीक से की है या नहीं। अमीर के इशारे पर टेढ़ी गर्दन वाला आलिम आगे बढ़ा और कहने लगा, ज्योतिष विद्या में अद्वितीय मेरे साथी मौलाना हुसैन ने सितारों को सही सही नामांकित किया है। इससे सिद्ध होता है कि इनके इल्म पर संदेह नहीं किया जा सकता। आगे जो कुछ आलिम ने कहा उससे मुल्ला नसरुद्दीन को जलन व बदनीयती की झलक मिली। विद्वता में प्रथम मौलाना हुसैन ने अमीर आजम को चांद की सोलहवीं मंजिल के विषय में तथा उन राशियों के बारे में क्यों नहीं बताया जिस जिनमें वो मंजिलें आती हैं, क्योंकि इन कैफियतों के बिना ये कहना निराधार होगा कि मंगल का दिन आजिम शख्सियतों की मौत का दिन है।
इनमें ताजपोश भी शामिल है। मंगल ग्रह की मंजिल एक राशि में है, उरस दूसरे में, ठहराव एक तीसरे में तथा उतार चौथे में। इस प्रकार मंगल ग्रह के एक नहीं चार अंदाज हैं, लेकिन विद्वान अव्वल हजरत मौलाना हुसैन ने एक ही दर्शाया है। वो आलिम मुस्कुराता हुआ शांत हो गया। दरबारी लोग परस्पर कानाफूसी करने लगे। वे सोचने लगे कि नया आलिम उलझन में फंस गया है। मगर मुल्ला नसरुद्दीन भी हारने वालों में से नहीं था। वो बिना झिझक या परेशानी दिखाए बिना विनम्रतापूर्वक कहने लगा, मेरे विद्वान व होशियार साथी, इल्म के किसी दूसरे क्षेत्र में भले ही मुझसे अधिक जानते हो, लेकिन जहां तक सितारों का प्रश्न उठता है, उनके शब्दों से स्पष्ट है कि विद्वान इब्न बज्जा के ज्ञान से वे पूर्णतः अनभिज्ञ हैं। इब्न बज्जा का दावा है कि मंगल ग्रह की मंजिल हमल तथा अकबर मेष व वृश्चिक की राशि में है। उसका उतार फर्क उरुस मकर व ठहराव तुला की राशि में है, लेकिन बाहर सूरत वो मंगल का ही है तथा उस पर उसकी वक्र दृष्टि होने से ताजपोशों के लिए अनिष्टकारी व घातक है। वो उत्तर देते वक्त Nasruddin का अनुभवहीनता के आरोप की तनिक भी आशंका न थी, क्योंकि वो जानता था कि ऐसे मौकों पर बेहद बातूनी लोगों की ही जीत होती है। वो आलिम के साथ शास्त्रार्थ करने की पूर्णतः तैयार था, लेकिन आलिम उसकी चुनौती को स्वीकार न कर सका तथा शांत रहा। दरबारी उल्टी टेढ़ी गर्दन वाले आलिम पर ही फुफकारने लगे थे। अमीर ने मौन भंग किया, जरा ठहरो, मैं अभी बताता हूं। अमीर गहरे विचारों में मग्न थे। सभी खामोश हो गए ताकि अमीर के विचारों में बाधा न पड़े। अंत में अमीर ने कहा, यदि तुमने सभी सितारों का सही नाम व अनुभव बताया है तो मौलाना हुसैन तुम्हारी बात पूर्णतः ठीक है। मेरी समझ में एक बात नहीं आ सकी है कि मेरी जन्मपत्री में सितारे अश शरतान कहां से आ गए, जो कि सींगों की अलामत हैं। मौलाना हुसैन, तुमने वास्तव में ठीक समय पर आकर हमें सचेत किया है, क्योंकि आज सवेरे ही एक जवान लड़की हमारे हरम में लाई गई है। हम उससे मिलने की तैयारी कर रहे थे। मुल्ला नसरुद्दीन ने खौफजदा होते हुए हाथ हिलाया तथा कहा, ऐ मेरे हर दिल अजीज अमीर, उसे अपने ख्यालों से दूर कीजिए। आपके लिए तो उसके विषय में सोचना तक भी अनिष्टकारी होगा। वो चिल्लाकर बोला, मानो इस वक्त वो ये भी भूल गया है कि अमीर से सिर्फ अन्य पुरुष में ही बात की जाती है। वो सोच रहा था कि इस प्रकार बोलना दरबारी सभ्यता के विरुद्ध तो अवश्य है, लेकिन इसे अमीर के लिए वफादारी व उसकी जिंदगी को बचाने का जज्बा माना जाएगा। ये उसके विरुद्ध नहीं होगा, अपितु इससे वो अमीर का करीबी बन जाएगा। उसने अमीर से उस लड़की को न छूने की पूरी गर्मजोशी से आरजू मिन्नत समाजत की, इल्तिजा की।
वो कहने लगा, ऐ मेरे अमीर आजम, मैं चाहता हूं कि मुझे आंसुओं का दरिया बहाना ना पड़े तथा गम का काला लिबास न पहनना पड़े। मौलाना हुसैन के इस परामर्श से अमीर काफी प्रभावित हुआ। ये सुनकर अमीर कहने लगा, मौलाना हुसैन घबराओ मत, तसल्ली रखो, हमारी प्रजा से कोई दुश्मनी नहीं है जो हम बिना मतलब ही परेशान होने पर मजबूर करेंगे। हम तुम्हें विश्वास दिलाना चाहते हैं कि हम अपने इस बहुमूल्य जीवन की पूरी हिफाजत करेंगे, क्योंकि ये हमारी प्रजा की अमानत है। मैं तुमसे पक्का वादा करता हूं कि तुम्हारी सलाह के बिना मैं किसी भी स्त्री का मुख तक न देखूंगा। उन्होंने हुक्का बरंदार को इशारा किया, जोर का कश लेकर सोने की वो नाल नए आलिम को दे दी। नए आलिम ने नीची नजरें झुकाकर अमीर की इस मेहरबानी को कबूल किया। मुल्ला नसरुद्दीन को इस बात की बहुत खुशी हुई कि दरबारी ईर्ष्या व बदनीयती से मरे जा रहे थे। अमीर ने घोषणा की, माँ बदौलत आलिम मौलाना हुसैन को अपने राज्य की विद्वान शिरोमणि नियुक्त करने की मेहरबानी करते हैं। उनकी विद्वता व ज्ञान तथा साथ ही माँ बदौलत के लिए वफादारी लोगों के लिए अनुकरणीय है। दरबार के मुहर्रिरों ने अमीर के प्रत्येक कार्य तथा शब्द की प्रशंसा को लिखने जिनका उत्तरदायित्व था, ताकि आने वाली नस्लें उससे सबक ले सकें, अपने रजिस्टरों में फुर्ती से लेखनीबद्ध कर दिया। अमीर ने दरबारियों को संबोधित करके कहा, जहां तक तुम लोगों का प्रश्न है, माँ बदौलत अपनी नाराजगी जाहिर करते हैं। इसका सबसे बड़ा कारण यह है कि मुल्ला नसरुद्दीन द्वारा फैलाए गए खतरों के अतिरिक्त भी माँ बदौलत के सिर पर मौत की काली छाया मंडरा रही थी। तुम में से किसी ने उसकी ओर एक उंगली भी नहीं उठाई। मौलाना हुसैन, इन मूर्खों के चेहरे तो देखो, बिल्कुल गधे नजर आते हैं। वास्तव में किसी भी बादशाह ने ऐसे लापरवाह मंत्री न रखे होंगे। मुल्ला नसरुद्दीन मौन दरबारियों को घूरते हुए मानो उन पर हमले के लिए अचूक निशाना लगा रहा था और बोला, अमीर आजम, आपने ठीक कहा है। ऐसा ही मैं देख रहा हूं कि इन लोगों के चेहरों पर विद्वता की छाप नहीं है। अमीर ने खुश होकर कहा, ए विद्वान शिरोमणि, तुमने तो मेरे मुंह की बात छीन ली। वास्तव में इन कुंद जहनों के चेहरों पर विद्वता की छाप नहीं है। मुल्ला नसरुद्दीन ने अमीर को दरबारियों के खिलाफ भड़काने के लिए कहा, मैं ये भी कहना चाहता हूं कि इन मूर्खों के चेहरे पर नेकी व ईमानदारी की झलक भी नहीं देख पड़ती। अमीर ने पूरे आत्मविश्वास के साथ कहा, ये लोग चोर हैं, सबके सब चोर। ये दिन रात हमें लूटते हैं। हमें महल की प्रत्येक वस्तु पर नजर रखनी पड़ती है, सुरक्षा व हिफाजत की नजर। ये लोग अक्सर मेरी कोई न कोई वस्तु गुम करते ही रहते हैं। आज सवेरे ही हम अपना रूमाल बाग में छोड़ आए, बस आधा घंटा भी नहीं लगा इन्हें रूमाल गुम करने में। तुम तो समझ ही गए होगे न मौलाना हुसैन के आखिर ये गंदी हरकत करने का दुस्साहस किसने किया है।
जैसे ही अमीर बोल रहे थे, तभी टेढ़ी गर्दन वाले आलिम ने बड़ी चालाकी से नजरें झुका ली। मुल्ला नसरुद्दीन की पारखी नजरों से वो बच न सका। वो बड़ी तसल्ली के साथ आलिम के पास पहुंचा व उसकी पोशाक में हाथ डालकर एक खूबसूरती से कढ़ाई किया हुआ रेशमी रूमाल निकाल लाया। अमीर आजम, क्या इसी रूमाल के खो जाने पर आप अप्रसन्न थे? ये सुनकर आश्चर्य और भय के कारण सभी दरबारी जैसे सख्ते में आ गए हों। नया आलिम वास्तव में एक खतरनाक प्रतिद्वंदी सिद्ध हो रहा था, क्योंकि जो आलिम मुल्ला नसरुद्दीन के विरुद्ध था उसका भी भाड़ा फूट चुका था तथा बर्बाद हो चुका था। भय के कारण बहुत से अधिकारियों आलिमों के दिल बैठे जा रहे थे। अमीर ने गरज कर कहा, वाकई मौलाना हुसैन, तुम तो बड़े काम के आलिम निकले। अल्लाह गवाह है, यही तो मेरा रूमाल है, तुम्हारी विद्वता अद्वितीय है। इसके बाद वो दरबारियों की ओर पलटे। आखिरकार रंगे हाथों पकड़े ही गए। तुम लोगों की वजह से हम काफी नुकसान भुगत चुके हैं। अब तुम्हारी हिम्मत एक धागा भी चुराने की न होगी। जहां तक इस दुष्ट चोर का संबंध है, इसके पूरे शरीर के बाल नोचकर इसके तलवों में सौ बैत मारे जाएं। इसे नंगा करके उल्टा गधे पर बैठाया जाए तथा चोर चोर कहते हुए सारे शहर में घुमाया जाए। अरसला वेग के संकेत पर जल्लादों ने आलिम को पकड़ लिया तथा उसे बाहर धकेल कर ले गए, जहां वे उस पर टूट पड़े। कुछ समय बाद जब वो दरबार में हाजिर किया गया तो वो नंगा था, उसके पूरे शरीर के सारे बाल नोच लिए गए। वो बड़ा भद्दा कुरूप लग रहा था। ऐसा प्रतीत होता था कि अब तक उसकी दाढ़ी और बेडौल साफा उसके चेहरों की बदकारी व अयोग्यता को छिपाए हुए थे। ऐसी शक्ल वाला व्यक्ति गुंडा, चोर व बदमाश ही हो सकता है। अमीन ने बुरा सा मुंह बनाते हुए आदेश दिया, ले जाओ इस पाजी को, दूर करो मेरी नजरों के सामने से। अमीर का आदेश सुनते ही जल्लाद उसे घसीटते हुए ले चले। तुरंत खिड़की के बाहर से डंडों की फटकार व आलिम की चीखों की आवाज सुनाई देने लगी। आलिम को गधे पर नंगा करके उल्टा बिठा दिया गया। तुरही तथा ढोल की आवाजों के साथ वो बाजार को रवाना कर दिया गया। उसके पीछे पीछे बच्चे शोर मचाते हुए चल दिए। आलिम लोगों के लिए एक अजूबा बना हुआ था। प्रधानमंत्री बख्तियार इस समय नेक आलिम से बहुत डर गया था। वो इस नए प्रतिद्वंदी को तबाह करने की किसी नई चाल की खोज में था। वो दरबारियों को अपने अनुकूल करने की कोशिश में था, जबकि दरबारी लोग ये सोच रहे थे कि बख्तियार को किसी न किसी तरह ठीक समय पर धोखा दिया जाए तथा आलिम की दोस्ती हासिल की जाए। काफी देर तक अमीर ने नए आलिम से बगदाद से बुखारा तक तय किए गए सफर के विषय में अनेक प्रश्न किए तथा नया आलिम उनके यथासंभव संतोषजनक उत्तर दे रहा था। बातचीत में अमीर को थोड़ी थकान महसूस हुई और उन्होंने अपना बिस्तर लगाने का आदेश दे दिया। अमीर बिस्तर पर जाने से पहले थे कि तभी अचानक बाहर से कुछ शोरगुल सुनाई पड़ने लगा। तभी महल का एक गुमशुदा दौड़ता हुआ दरबार में प्रविष्ट हो गया। उसका चेहरा खुशी से चमक रहा था। उसने आते ही खुशखबरी सुनाई, अमीर आजम को पता होना चाहिए कि राज्य की शांति को भंग करने वाला मुल्ला नसरुद्दीन पकड़ लिया गया है तथा वो महल में पहुंचा दिया गया है। अगले ही क्षण कुछ सिपाही लंबी सफेद दाढ़ी वाले बूढ़े को जनाने वेश में दरबार में ले आए। लाते ही इसे तख्ते के सामने कालीन पर पटक दिया गया। मुल्ला नसरुद्दीन को पूरा दरबार ही घूमता नजर आ रहा था।